दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे piles की, यानी बवासीर की, यानी hemorrhoids की। ये एक ऐसी समस्या है जो कि दिन पर दिन बढ़ती जा रही है और एक आम बीमारी के रूप में उभर के आ रही है। लगभग 60% लोग ऐसे हैं जिनको उम्र बढ़ने के साथ साथ ये बीमारी हो जाती है। पहले देखा जाता था कि वयस्कों में, बड़ी उम्र के लोगों में, 60 प्लस के जो होते थे लोग, उनमें ये समस्या हो जाती थी, चाहे वो जेंट्स हो चाहे लेडीज़ हो। जेंट्स में ज़्यादा देखने को मिलती है, लेडीज़ में इतना नहीं होता है, बट जेंट्स में ज़्यादा होता है। लेकिन अब समस्या क्या हो रही है कि युवा लड़के लड़कियां जो आती हैं वो भी शिकायत करते हैं कि 18 साल का लड़का आ रहा है, लड़की आ रही है, वो कहती है कि जी मुझे piles की समस्या है। बड़ी सोचने वाली बात है, क्या गड़बड़ हो रहा है हमारे साथ, क्या चीज़ें ऐसी हो रही हैं, क्या होती है piles, कैसे आप उसको ठीक कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगी। वीडियो को प्लीज़ अंत तक देखें, कोई चीज़ आप स्किप ना करें ताकि आपको अधूरी जानकारी ना मिल पाए। अगर वीडियो पर नए हैं, चैनल पर नए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार जरूर दिखाएं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं piles क्या होता है। देखिए piles क्या होता है, जो आपका लोअर एनस का एरिया होता है या फिर रेक्टम का एरिया होता है, वहां पर आपकी जो ब्लड वीजल्स हैं, यानी आपकी जो खून की नलिकाएं या फिर नसें बोलते देसी भाषा में, तो वहां पर उनमें सूजन आ जाती है। अब इस कंडीशन में आपको बड़ा दर्द रहता है, बड़े आप परेशान रहते हैं, जब भी आप Toilet जाते हैं बहुत दिक्कत आपको होती है, डरते हैं कि भाई Toilet जाना पड़ेगा फिर से दर्द होगा। तो ये समस्या बड़ी आम होती जा रही है। अब दो तरह की piles होती हैं, पहली होती है इंटरनल और दूसरी होती है एक्सटर्नल। अब इंटरनल में क्या होता है, इसमें आपको क्या होता है कि दर्द तो आपको होगा नहीं, लेकिन जब आप Toilet करने जाते हैं आपको बूंद बूंद करके खून रिश्ता दिखता है या फिर खूब सारा खून, बहुत सारा खून वो निकल करके Toilet के रात रास्ते आ सकता है। Toilet या मल का रंग लाल हो सकता है। आप एकदम से डर जाते हैं ये मेरे साथ क्या हुआ। देखिए Toilet के रास्ते से खून आना या फिर मुंह के रास्ते से खून निकलना बड़ा गंभीर विषय माना जाता है। एकदम से ध्यान जाता है कहीं मुझे कैंसर तो नहीं हो गया, एकदम से सोचता है। हालांकि जब मुंह से खून आता है तो टीबी भी हो सकती है, हो सकता है आपको आंतों में इन्फेक्शन हो गया हो। Toilet के रास्ते से जब खून आता है तो भी हो सकता है आपको आंतों में इन्फेक्शन हो गया हो, लेकिन डर जाता है बड़ी बीमारी के रूप में। अब दिक्कत क्या है, जब आपको खून गया Toilet के रास्ते से, आपने कहीं चेकअप नहीं कराया क्योंकि शर्म आती है भाई, आपको पता ही नहीं आपको piles है, इंटरनल में तो पता ही नहीं चल रहा आपको, शर्म आएगी आप जाकर के गुदा द्वार तो दिखाने से रहे किसी को अपना। तो उस कंडीशन में क्या है, बीमारी बढ़ती जाती है और भयंकर रूप ले लेती है। दूसरे नंबर पर आती है एक्सटर्नल piles. इसमें आपको गैस बनेगी, कॉन्स्टिपेशन होगा, कब्ज यानी रहेगी, आपको दर्द रहेगा पेट में और गुदा द्वार में भी आपको दर्द रहेगा। गुदा द्वार के ये जो गोलाई है उसमें आपको अंदर की तरफ या बाहर की तरफ खुजली महसूस दे सकती है, तो काफी पीड़ादायक होता है। देखिए चाहे पहली कंडीशन हो, इंटरनल हो चाहे एक्सटर्नल हो, दोनों ही पीड़ादायक है, क्योंकि अगर आपको ब्लीडिंग लगातार हो रही है, रोज आपको मल के साथ खून जा रहा है, तो आपके अंदर वीकनेस बनती चली जाएगी, खून की आपके अंदर कमी हो जाएगी, आंखें पीली पड़नी शुरू हो जाएंगी। तो इसको तुरंत से तुरंत एकदम से चेकअप कराना चाहिए, शर्माना आपको इसमें नहीं चाहिए। अब बात कर लेते हैं ये क्यों होती है, काफी सारे रीजन हैं। देखिए अगर आपका वजन ज्यादा है, होना चाहिए आपका वजन 60 किलो 70 किलो, आपका तो भैया 80 किलो है, 85 किलो है, लिमिट से ज़्यादा अगर आपका वजन है तो आपको piles की दिक्कत हो सकती है। अगर आप ज़्यादा वजन उठाने का काम करते हैं, जैसे जिम में देखा होगा कि आपने काफ़ी वेट लिफ्टिंग करते हैं, वहाँ पर ये शिकायत हो सकती है। या फिर आपको लोडिंग अनलोडिंग का काम करना पड़ता है, कहीं कोई सामान उतरवाना पड़ता है, चढ़वाना पड़ता है, तब भी ऐसी कंडीशन में आपको दिक्कत हो सकती है। अगर आप कोई खाना इस तरह का ले रहे हैं जिसमें फाइबर नहीं है, फाइबर क्या काम करता है? खाने को पचाने का काम करता है, आंतों को अच्छा करता है जिससे खाना पचे। लेकिन अगर जिस खाने में फाइबर ही नहीं होगा तो खाना किस तरह से पचेगा? तो ऐसी कंडीशन में भी आपको piles की शिकायत हो सकती है। या फिर आपको कब्ज रहती है, पेट साफ आपका नहीं होता है, ऐसी कंडीशन में भी आपको piles हो सकती है। पता चल रहा है कि तीन तीन दिन तक Toilet ही नहीं गए हैं भाई, तो ऐसी कंडीशन में तो piles बनेंगी ही बनेगी। या फिर ऐसा होता है कि आपको बैठने का ज़्यादा काम करना पड़ता है, आप ऑफिस में जाते हैं, नाइन टू फाइव आपकी जॉब है या फिर किसी भी तरह की जॉब है, बैठे ही रहना पड़ता है, कंप्यूटर के आगे आप बैठे हुए हैं, तो ऐसी कंडीशन में ज़्यादा बैठे रहते हैं जो लोग, उनको भी piles की शिकायत हो सकती है। ज़्यादा तला भुना मिर्च मसालेदार खाना खाते हैं, रोज ही ठेले पर खड़े रहते हैं, चाउमीन, बर्गर, पिज़्ज़ा, समोसा, टिक्की, तो भी आपको piles की शिकायत हो सकती है। अब बात कर लेते हैं कि देखिए बहुत सारे नेचुरल तरीके हैं जिनसे आप इनको ठीक कर लेते हैं, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है कि कोई अलग से स्पेशल इसका ट्रीटमेंट चलता है। मेन क्या होता है, आपको इसमें सावधानी बरतनी होती है, आपको इसमें परहेज करना होता है। लेकिन एक ऐसी चीज़ मैं बताने वाला हूँ, ऐसी मेडिसिन मैं आपको बताने वाला हूँ जो इसको बहुत जल्दी ठीक कर देगी, बिना किसी दर्द के, बिना किसी परेशानी के, और आपको जल्दी से जल्दी रिलीफ होगा। लेकिन उससे पहले एक चीज़ बता दूं, परहेज आपको लेकर के चलना है, हल्की चीज़ें खानी है, कोई भारी चीज़ का इस्तेमाल ना करें। कोई तीज त्यौहार आपका है आप ले सकते हैं, हल्की चीज़ें आपको इस्तेमाल करनी है, ये नहीं तली भुनी चीज़ें लगातार खाए जाने हैं। आप चावल पे लगे हुए हैं, आप टिक्की समोसे पर लगे हुए हैं, आप राजमा छोले उड़द की दाल इस तरह की भारी चीज़ें खाने जो पचाने में दिक्कत है। परहेज लेकर के चले, हल्का भोजन लेकर के चलें, पानी खूब पिएं, बहुत फायदा होगा इस चीज़ से। हल्का भोजन करेंगे तो दिक्कत ऐसी नहीं बनेगी। बाकी जो ट्रीटमेंट है वो क्या आपको करना है, देखिए यहाँ पर हम इस्तेमाल करते हैं एक तेल जिसे बोलते हैं जात्यादि ऑयल या जात्यादि तेल। अब ये किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं, कोई प्रमोशन नहीं है भाई कि आप इस कंपनी का ले लें, आप कोई सी भी कंपनी का उठा करके ले लें, बहुत सारी कंपनी बना रही हैं, लेकिन फिर भी एक ऐसी कंपनी सेलेक्ट कीजिएगा जो थोड़ा सा विश्वसनीय होती है। ये नहीं किसी को हमने सुना ही नहीं है, कोई प्रमोशन हमने कर दिया वीडियो का, आप जाकर के उसे उठा करके ले आए। पहले तसल्ली कर लें, पहले जान लें कि भाई कोई कंपनी अच्छी है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसको कैसे इस्तेमाल करना होता है, देखिए इस तेल की आपको दो तीन ड्रॉप लेनी है या तीन चार ड्रॉप भी ले सकते हैं, और जिस एरिया पे आपको वो आ, मस्से हैं या जहां पर आपको सूजन आई हुई है गुदा द्वार पर, वहां पर आपको उस तेल का इस्तेमाल करना होता है। उस कोई ड्रॉपर आप ले सकते हैं जिसकी मदद से आप डाल लें, अपने महिला साथी से आप बोल सकते हैं अगर आप पुरुष हैं, अगर आप महिला हैं तो पुरुष साथी से बोल सकते हैं। देखिए थोड़ा सा तो आपको इस तरह का एडजस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि अपने आप तो आप कैसे इस्तेमाल करेंगे, लेकिन अगर आप अपने आप भी इस्तेमाल कर पा रहे हैं तो भी बेहतर है। उल्टा होकर के पेट के बल लेट जाइएगा बेड पर, खाट पे, फोल्डिंग पर, जहां भी आप, जिस पर भी आप लेटना चाहते हैं, और उस पर फिर आपको ड्रॉप टपकानी है अपने गुदा द्वार पर, जहां पर आपको मस्से महसूस दे रहे हैं, जहां पर आपको दर्द महसूस दे रहा है, वहां पर आप ड्रॉप टपका दें। सुबह शाम सुबह शाम आपको इस्तेमाल करना है और थोड़ी देर उल्टे ही लेटे रहें। ऐसा ना हो कि आप सीधे होकर के चले वो तेल नीचे को निकल कर आ जाए, ये ना करें। कम से कम 10 मिनट के करीब आप लेटे रहें उल्टा, ताकि वो अंदर जहां भी आपको जख्म की स्थिति है, जहां भी आपको मस्से की स्थिति है, जहां भी आपको दर्द की स्थिति है, वो शिकायत आपकी दूर हो जाए। इसको आपको रेगुलर यूज करना है जब तक कि आपको आराम नहीं हो जाता है। कंडीशन सबकी अलग अलग होती है, किसी की शुरुआत होती है, किसी की फोर्थ स्टेज होती है, किसी की सेकंड स्टेज होती है। तो ये तो नहीं कहा जा सकता कि भाई इतना दिन आप इस्तेमाल कीजिए, लेकिन जब आप इसे रेगुलर यूज करते हैं बहुत ही बेहतर इसका रिजल्ट निकल के आता है। काफी बेहतरीन तेल होता है, आप नेट पर भी सर्च करके देखेंगे, इतना, इतने सारे इसके यूजेस हैं, केवल यहाँ ही नहीं, बहुत सारी स्किन एलर्जी में भी इसको प्रयोग किया जाता है। कोई कीड़ा आपको काट ले यानी इंसेक्ट आपको बाइट कर ले तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी आपको बचाता है। तो दोस्तों इससे संबंधित कोई जानकारी अगर आप फिर भी लेना चाहते हैं तो आप मैसेज कर सकते हैं, वहां पर मैं आपके आंसर करने की पूरी कोशिश करता हूं। वीडियो पर नए हैं, चैनल पर नए हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको ढेर सारी ऐसी वीडियो समय समय पर मिलते रहें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।